असलाम अलेकुम दोस्तों तो आज हम बात करने वाले एक्सपेरिमेंट नमर 17.1 यह लास्ट एक्सपेरिमेंट है इस चैप्टर का 17 चैप्टर यह लास्ट है और यह एक्सपेरिमेंट 17.1 इसके हैडिंग है इसके अबाओ जी रोल ओफ येस्ट एंड एक्टेरिय इंडी फर मेंटेशन ओफ लोड एंड मिल्क है इंग देने के बाहर हमने क्या रहे करना होता है सबसे पहले हमने करना होता है मैटीरियल सिरी को यह तो इसमें हमारे पास क्या क्या रिकुर्ट इसमान कप उफ मिल्क एंड बेकर हम निखलेंगे यह तो मैटीरियल को एक बाद प्रसीजर लिखना होता है हमने प्रसीजर में हमारे पास पांच पॉइंट है इसके नमर वन में हमारे पास है हीट अफ्रेश मिल्क स्लोली टू 85 डिगरी एंड कीप इट इस तेंपरेचर फो टू मिनेट्स तो कि माइक्रोग गैनीज अगा नमर तू पर हमारे पास के आया पड़ा कूल दा मिल्क तो 40 डिगरी सेंटिग्रेट स्लोली नमर थ्री पर पूट टास्पून ओ योग हल्ट इन अकप नमर फोल पर फिल दाका विद मिल्क एंस्टिर नमर फाइब कवर दका विदा स्लींग व्रै आपने उब्जर्वेशन निख लेनी है चैप्टर में कोई डायग्राम नाम नहीं बनानी है आपने अपने बस इसके अब भी ओब्जर्वेशन में हमारे पास है रिकोर्ज अब्जर्वेशन गार्डिंग दा फिजिकल नेचर आप दी निक्चर ये अपड़े इसके ऑप् थीए है हम लिखते हैं को अगिलिया काम सब्सक्नारा है कार His Perfect डीकोईट का टिजिए इस प्लोर जार वाटर बीकर बीकरज इस्ट माइट लिखने के वर हम ने क्या करना है और पुर सीजिए लिख लेने प्रॉसीजर में मारे का से चार पॉंट डिखिए मैं बर वन पे है तो क्वान टेबls पून फोन पॉन देत्थचे इस प्लोरं फॉर water for a few minutes number 2 परा टेक अब बोल and put some floor in it number 3 fix water with floor and use in it and make duff number 4 keep this blow keep this bowl at room temperature for four say six hundred लिखने के बार हमने क्या करना है observation लिख लेनी observation में हमारे पास क्या आप्टर फर्मेंटेशन वोल्यम ओफ डफ बिकंस डबल डफ बिकंस सोफ एंड spongy floor is fermented by the yeast sorry यह था यहां तक ता सोफ्टी एंड स्पॉंजी ना सिच के बाए मारे हमारे पास लिखने सोफ फिलोर फेंड बाइशन दर्मेंट जरूर आपको वीडियो पसंद यह तर लाइक करना जरूर और यह कोई भी मसला होतो मुरी कमेट करके बता देना ताकर हम मस्टा ठीक okay thank you very much